दोस्तों स्वागत है आप लोगों का हमारे YouTube channel Mahan Sir में। दोस्तों हम लेके आए हैं इतिहास सामान्य ज्ञान की प्रैक्टिस सेशन, जिसमें हम 15 बेस्ट क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते हैं और ये क्वेश्चन किसी ना किसी एग्जाम में आए हुए होते हैं और ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को भी मिलते हैं। तो क्लास को स्किप ना करिएगा, बिल्कुल पूरा देखिएगा। बहुत ज़्यादा आपकी आठ से दस मिनट की आपकी क्या होती है क्लास होती है। तो स्टार्ट करते हैं और आज का जो क्वेश्चन है छः सौ छिहत्तर नंबर का क्वेश्चन है और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या कहा है कि गांधी जी की मृत्यु पर किसने कहा हमारे जीवन से प्रकाश चला गया है। जब गांधी जी की डेथ होती है तो कुछ लोग ऐसा बोलते हैं मानो कि ऐसा हो गया है जैसे हमारे जीवन से प्रकाश ही चला गया है, रोशनी चली गई है। तो ऐसा कौन व्यक्ति बोल सकता है? देखिए लॉर्ड माउंटबेटन के तो इनसे कोई मतलब ही नहीं, ये तो बोल ही नहीं सकते। बचे आपके ये तीन ऑप्शन है, इनमें से आपको देखना है कि कौन गांधी जी के सबसे नज़दीक था। तो वो आपके कौन थे? जवाहरलाल नेहरू थे। इन्होंने ही ऐसी बात कही थी कि मानो कि हमारे जीवन से प्रकाश चला गया है। तो सही ऑप्शन आपका क्या हो गया? बी हो गया। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? फिनिक्स फॉर्म की स्थापना किसने की थी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर ऐसा क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ गया तो मानो आप इसको सही नहीं कर पाओगे अगर आप इसकी जानकारी नहीं रखते हो। और इसका जो सही ऑप्शन है <clears throat> मैं आप लोगों को बता देता हूँ, सही ऑप्शन इसका क्या है? ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। महात्मा गांधी ने फिनिक्स फॉर्म की स्थापना की थी। और ये इन्होंने कहाँ पे की थी? ये इन्होंने साउथ अफ्रीका में की थी। साउथ अफ्रीका में इन्होंने इसकी स्थापना की थी। और कब की थी? ये इन्होंने 1904 में इन्होंने साउथ अफ्रीका में इसकी स्थापना की थी। डरबन से करीब आपका क्या है बीस तेरह मील दूर पे डरबन से इन्होंने की थी। और जब इन्होंने ये की थी तो वहाँ पे एक जगह खरीदी थी। पहले तो इन्होंने 20 एकड़ जगह खरीदी थी, बाद में इन्होंने 80 एकड़ जगह वहाँ पे खरीदी और वहीं पे ये क्या है फिनिक्स फॉर्म बनवाया था। तो ये आपका कहाँ पे? पहली बात तो इन्होंने दक्षिण अफ्रीका में बनवाया। किसने बनवाया? गांधी जी ने बनवाया। कब बनवाया? 1904 में बनवाया। तो ये बात आपको पता होनी चाहिए, फिनिक्स फॉर्म से रिलेटेड है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों? उन्नीस सौ सैंतालीस के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दिल्ली अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? एक अधिवेशन होता है उन्नीस सौ सैंतालीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का, और ये अधिवेशन आपका दिल्ली में होता है। तो बताना है आपको दिल्ली में इसकी अध्यक्षता किसने की थी। तो दिल्ली में जो अध्यक्षता की थी ना वो आपकी राजेंद्र प्रसाद ने की थी। यानी कि इसका सही ऑप्शन क्या है आपका? ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? वर्ष 1932 में अखिल भारतीय हरिजन संघ के संस्थापक कौन थे? एक पत्रिका भी आई थी हरिजन पत्रिका के नाम से, एक संघ भी बना था आपका हरिजन संघ। तो ये किसने बनाया था? क्या हरिजन संघ आपका बाबा साहब अंबेडकर बनाएंगे या जगजीवन राम बनाएंगे या महात्मा गांधी या विनोबा भावे? आपको ऑप्शन से देख के बताना है कौन ऐसा हो सकता है जो हरिजन संघ के संस्थापक हो सकते हैं। वैसे तो आप इसको अंबेडकर मार देंगे, लेकिन इसका सही ऑप्शन आपका क्या है? महात्मा गांधी, क्योंकि महात्मा गांधी ने 1932 में एक पत्रिका भी जारी की थी हरिजन पत्रिका, और एक अखिल भारतीय हरिजन संघ की भी स्थापना की थी। <clears throat> जिसका मतलब ये था कि हरिजन भी अखिल भारतीय संघ के एक तरीके से सदस्य हैं, जैसे कि पूरा भारत है वैसे ही हमारे ये भाई भी हैं। तो इसका सही जवाब आपका क्या है? डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? 1923 में चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने कहाँ पर स्वराज्य पार्टी की स्थापना की थी? बताना है आप लोगों को। हालांकि ये तो आपको पता ही होगा, मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास ने स्वराज्य पार्टी की स्थापना की थी, लेकिन बात यह है कि ये कहाँ पे की थी? तो ये इलाहाबाद में की, पटना में की, लखनऊ में की। तो देखिए मोतीलाल नेहरू आपके इलाहाबाद के थे, तो ये इलाहाबाद में ही की थी। सही ऑप्शन क्या है आपका? ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? कहाँ इक्कीस अक्टूबर, इक्कीस अक्टूबर और क्या लिखा है, 1943 को स्वतंत्र भारत की आजाद हिंद सरकार की घोषणा की गई थी। एक तरीके से सीधे सीधे पूछ रहे हैं कि आजाद हिंद फौज की जो घोषणा की गई थी तो उसमें स्वतंत्र भारत की घोषणा की गई थी, तो कहाँ पे की गई थी? तो ये आपका कहाँ पे की गई थी? सिंगापुर में की थी। और ये किसने की थी? ये आपके सुभाष चंद्र बोस ने की थी। तो सही ऑप्शन क्या है आपका? ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। निम्नलिखित में किस पार्टी ने भारत छोड़ो आंदोलन का समर्थन नहीं किया है? बताना है कि कौन सी ऐसी पार्टी है जिसने भारत छोड़ो आंदोलन का समर्थन नहीं किया, सपोर्ट नहीं किया। हिंदू महासभा बिल्कुल सपोर्ट किया है। Unionist, unionist party of Punjab ये भी आपकी सपोर्ट में थी। अब कम्युनिस्ट इंडिया पार्टी ये भी आपकी क्या थी? सपोर्ट में थी। तो इसमें से जो सही ऑप्शन है वो आपका क्या है? इनमें से कोई भी नहीं है जो सपोर्ट में नहीं था। तो सही ऑप्शन क्या है? डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हंटर आयोग की नियुक्ति की गई थी, बताइए काल कोठरी घटना के बाद की गई थी या फिर बंगाल विभाजन के बाद या जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद? तो ये जो हंटर आयोग की आपकी जो क्या की गई थी, एक तरीके से स्थापना की गई थी हंटर कमेटी की, तो ये आपका आया था जलियांवाला बाग के बाद। और ये जलियांवाला बाग आपका 13 अप्रैल और आपका 1919, 13 अप्रैल आपका 1919 को हुआ था। और इसी की जांच के लिए, क्योंकि लोग प्रदर्शन कर रहे थे इस इतनी बड़ी घटना होने के बाद जिसमें हजारों लोग मारे गए थे और उनकी कोई भी गलती भी नहीं थी, तो इसके लिए प्रदर्शन हो रहे थे, धरने भी हो रहे थे बाद में। तो इसी की जांच के लिए हंटर कमेटी बनाई गई थी, जिसका जो आपका जो इंचार्ज बना था वो लॉर्ड हंटर ही बना था। और इसमें मतलब बिल्कुल भी ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था जिससे कि भारतीयों को कुछ राह मिले या कुछ राहत मिले। इसमें सीधे सीधे आपको क्या कह दिया गया था, जो डैनियल डायर से पूछा गया था कि ऐसी क्या बात हुई थी आपने गोलियां चलवा दी, तो उसने और बढ़ चढ़ के कहा कि मुझे तो वो तो गेट छोटा पड़ गया, वरना मैं अंदर जाके गोलियां चलाता सबके ऊपर। तो सही जवाब इसका क्या है फिलहाल, तो इसका सही जवाब आपका सी है। इतिहास में पढ़ेंगे ऐसी चीजें। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, भारत छोड़ो आंदोलन कब प्रारंभ हुआ? तो भारत छोड़ो आंदोलन वैसे तो 8 अगस्त 1942 को होता है, लेकिन यहाँ पे ऐसी कोई डेट नहीं है, तो आपकी क्या है 9 अगस्त 1942 इसका सही ऑप्शन होगा और सही ऑप्शन आपका यही है भी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों?
वह व्यक्ति जिसने अप्रैल को दिल्ली की जामा मस्जिद के प्रवचन मंच से हिंदू मुस्लिम एकता के भाषण दिए थे, ऐसा व्यक्ति कौन था जिसने जामा मस्जिद में जाके वहां से जो प्रबंध मंच, प्रबंध, प्रवचन मंच है जहाँ से मतलब भाषण देते हैं, वहां पे हिंदू मुस्लिम एकता के भाषण दिए थे। तो वो आपके स्वामी श्रद्धानंद थे, महात्मा गांधी थे, मदन मोहन मालवीय थे, लाला लाजपत राय थे। तो ऐसा व्यक्ति कौन है? ना तो देखो महात्मा गांधी ने ऐसा किया, ना मदन मोहन ने, ना ही लाला लाजपत राय। ये व्यक्ति कौन थे? स्वामी श्रद्धानंद थे, यानी कि सही ऑप्शन आपका क्या है? सही ऑप्शन आपका है ऑप्शन ए। और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है? निम्नलिखित में किस पार्टी ने भारत छोड़ो आंदोलन का समर्थन नहीं किया? बताइए। ये तो वही क्वेश्चन रिपीट हो गया और इसका ऑप्शन आपका क्या था? डी था। सही ऑप्शन क्या था? डी था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों? गांधी जी के निम्नलिखित अनुयायियों में से कौन पेशे से एक शिक्षक थे? तो गांधी जी के जो फॉलोअर्स थे उनमें से बताना है कौन एक टीचर थे, कौन एक शिक्षक थे। तो क्या जेबी कृपलानी थे, ब्रजकिशोर प्रसाद थे, या फिर आपके राजेंद्र प्रसाद, या आपके एन एन सिन्हा थे? तो जो टीचर थे वो आपके कौन थे? वो जेबी कृपलानी थे, यानी कि सही ऑप्शन आपका ऑप्शन ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान, मतलब इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल के दौरान निम्नलिखित में से किसने फ्री इंडियन लीजन नामक एक सेना बनाई थी? तो ये आपकी सुभाष चंद्र बोस ने बनाई थी और इसका गठन सिंगापुर में किया था। यही आपकी आजाद हिंद फौज है, बाद में बनती है। तो जो इसका जो गठन किया था फ्री इंडियन लीजन का, वो सुभाष चंद्र बोस ने किया था और इसी का नाम आजाद हिंद फौज पड़ता है। तो आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं कौन सा क्वेश्चन है। सही ऑप्शन फिलहाल क्या है? ऑप्शन बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? दिल्ली के किस सुल्तान के को इतिहासकारों ने विरोधों का मिश्रण कहा है? तो सबसे ज्यादा विरोध किसके काल में हुए थे? मैंने आपको history पढ़ाई है और मैंने आपको बताया था जो आपका तुगलक वंश है, तुगलक वंश में मैंने आपको बताया था मोहम्मद बिन तुगलक जो आता है, इसको विरोधों का काल कहा गया है। इसके काल में बहुत विरोध होते हैं, बड़ा ही आपका क्या है, आपका विरोधों में फंसा रहता है। तो सही ऑप्शन क्या है? मोहम्मद बिन तुगलक को ही बताया है, तो ऑप्शन आपका क्या हो गया? सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? लोधी वंश का, लोधी वंश का अंतिम शासक कौन था? तो लोधी वंश का जो आपका अंतिम शासक था वो आपका बहलोल लोधी था, सिकंदर लोधी था, दौलत खान लोधी था या इब्राहिम लोधी था। तो इसका सही जवाब आपका क्या है? इब्राहिम लोधी होता है, जो आपका क्या है, जो आपका क्या है, इस वंश का अंतिम शासक होता है। और इसके बाद क्या होता है? मुगल साम्राज्य की स्थापना होती है। और ये इब्राहिम लोधी आपका पानीपत का एक युद्ध होता है, पानीपत का, जिसको पानीपत का फर्स्ट वॉर भी बोलते हैं, वहां पे युद्ध होता है आपका 21 अप्रैल 1526 को, जिसमें ये मारा जाता है और बाबर की जीत होती है। भारत, बाबर वहां से भारत पर क्या करता है? मुगल वंश की स्थापना करता है। तो सही ऑप्शन आपका क्या है फिलहाल तो डी है।
तो कैसे लगे आप लोगों को क्वेश्चन बताइएगा। अगर अच्छे लगे हैं तो वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। तो लोगों सपोर्ट करते रहिए और शेयर की शेयर भी कीजिए, कमेंट भी कीजिए वीडियो पे कि कैसी लगती है, क्योंकि अगर आप लोग हमारा साथ नहीं देंगे तो हम वीडियो को मतलब उतना बेहतर तरीके से नहीं बना पाएंगे। तो फिर मिलते हैं इसी मकसद के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।